सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? आज की वीडियो के अंदर मैं आपको एक टूल वेबसाइट का कंप्लीट एसईओ करके दिखाऊंगा, ठीक है। बहुत कमेंट्स आ रहे थे मुझे कि सर टूल वेबसाइट का एसईओ कैसे करते हैं। अगर आप एसईओ करना चाहते हो, ठीक है, एसईओ सीखना चाहते हो तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है, ठीक है। अगर आप एक टूल वेबसाइट ढूंढ रहे हो, टूल वेबसाइट के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, टूल वेबसाइट बनाना चाहते हो, तो मैंने काफ़ी सारे वीडियोस अपलोड किए हैं मेरे चैनल के ऊपर, आप वहाँ पर विजिट करो, ठीक है। नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन में मैंने मेरा Whatsapp Number का लिंक दिया है, उसके ऊपर क्लिक करके मुझसे बात करो, आपको कौन सा टूल चाहिए, जैसा भी टूल हो मैं आपको बना के दे दूंगा। हम एप्लीकेशन डेवलप करते हैं, हम वेबसाइट डेवलप करते हैं, हम गेम डेवलप करते हैं, आप जो चाहो हमसे कांटेक्ट करके बनवा सकते हो, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पर आज का जो एसईओ पार्ट है उसके ऊपर हम ये वीडियो बना चुके हैं, ठीक है। सो सबसे पहले तो ये टूल मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई है। ये टूल अगर आपको बनवाना है तो ट्रिपल नाइन रुपीज़ में मैं आपको Blogger के लिए आपको ये बना के दे सकता हूँ, ठीक है। बेसिकली ये जो टूल है वो है इमेज रिसाइजर, ठीक है। यहाँ से आप इमेज को रिसाइज कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पर एक इमेज ले लिया, आ, ये वाला इमेज ले लिया यहाँ पर, ठीक है, इमेज। अब यहाँ पर आप साइज़ इसकी ड्रॉप कर सकते हो या बढ़ा सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर आ, इसकी साइज़ वन थाउजेंड यहाँ पर रख देता हूँ और यहाँ पर मैं वन थाउजेंड ही कर देता हूँ। रिसाइज़ के ऊपर क्लिक करूँगा तो ये इस तरह से साइज़ मोड चेंज कर देगा, ठीक है। यहाँ से डाउनलोड होता है, देखो मैंने यहाँ पर डाउनलोड कर लिया। इस इमेज को अगर मैं ओपन करता हूँ तो ये इमेज कुछ इस तरह से दिखेगा, ठीक है। ये हो गया रिसाइजर। नीचे आऊँगा तो यहाँ से आप फिल्टर है, यहाँ पर आप देख सकते हो। मैं यहाँ से इमेज को चॉइस करता हूँ, ठीक है, और मेरे इमेज को यहाँ पर मैं लगा देता हूँ। यहाँ से आप एडिट करते हो इमेज का ब्राइटनेस बढ़ा सकते हो, ठीक है, सैचुरेशन बढ़ा सकते हो। आप अपने हिसाब से इस इमेज को यहाँ से एडिट कर सकते हो, उल्टा सीधा घुमा सकते हो इसको। तो ये टूल भी ज़बरदस्त है, अगर आपको बनाना है तो आप मुझसे कांटेक्ट करो। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है मेरे Whatsapp Number की, ट्रिपल नाइन रुपीज़ में आपको बना के मिलेगा। अब हम बात करेंगे प्रॉपर एसईओ की। टूल वेबसाइट के ऊपर एसईओ कैसे किया जाता है, टूल वेबसाइट रैंकिंग में आ सकती है या नहीं आ सकती, बहुत लोग यही सवाल पूछते हैं, ठीक है। सो एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ वल्तारा मार्केट्स, ठीक है, एंटर करूंगा। सो ये एक मेरी टूल वेबसाइट है, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है। सो आप यहाँ पर देख सकते हो सेम टू सेम वेबसाइट मैंने मेरे डोमेन के ऊपर होस्ट की है और यहाँ पर आप देख सकते हो एडसेंस अप्रूवल यहाँ पर है, ओके सो एडसेंस अप्रूवल चाहिए आपको तो इस तरह से आपको एसईओ करना पड़ेगा। जैसे मैंने किया है वैसे आपको फॉलो करना है। अगर आपको टेक्निकल एसईओ करना है तो भाई आपको मुझसे कांटेक्ट करना होगा। मैं आपको 100 टू 100 परसेंट टेक्निकल एसईओ से एडसेंस अप्रूवल दिला सकता हूँ, ठीक है। उसके कुछ चार्जेस हैं, आपको मुझसे कांटेक्ट करना होगा, ठीक है। सो ये है हमारा Blogger का, ठीक है। अब हम जाएंगे हमारे सेटिंग के ऊपर। तो सबसे पहले कभी भी एक चीज़ ध्यान रखना, आप जब सेटिंग के ऊपर आते हो तो मैं सेटिंग के ऊपर क्लिक करता हूँ। जो यहाँ पर मैंने टाइटल रखा है, आज हम टाइटल के बारे में काफ़ी डीपली बात करेंगे, ठीक है। सो मैं क्या करूँगा यहाँ पर सबसे पहले तो हंड्रेड परसेंट फ्री, ये हो गया मेरा एक कैची टाइटल। सो सबसे पहले मैंने क्या रखा है यहाँ पर हंड्रेड परसेंट फ्री, ठीक है। उसके बाद में मैं क्या करूँगा, इस Valtara को हटा दूंगा, इमेज रिसाइजर, ठीक है, टूल। अब ये जो टाइटल है ये कुछ हटके टाइटल है और लोग अगर इस टाइटल को देखते हैं तो मेरे हिसाब से इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक्स काफ़ी अच्छे खासे आ सकते हैं, ठीक है। गूगल के ऊपर आना है और यहाँ पर लिखना है इमोजी हैप्पी, और यहाँ पर बहुत सारे इमोजी आएंगे, ठीक है। सो आप यूनिक करना चाहते हो तो आपको कुछ ऐसे ही यूनिक करना पड़ेगा। सो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर मेरे टाइटल के अंदर उसे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। सो आप भी कुछ यूनिक करना चाहते हो, हटके करना चाहते हो तो ऐसे इमोजीज को ऐड करो और लोग फिर उसे अट्रैक्ट होके आपके वेबसाइट के ऊपर क्लिक्स आपको मिलेंगे। सो इसे मैं करूँगा कॉपी और सेव करूँगा। तो ये हो गया टाइटल का पार्ट, ओके। अब यहाँ पर डिस्क्रिप्शन आपको नहीं डालना है भाई, मैं आपको दस बार बोल चुका हूँ डिस्क्रिप्शन यहाँ पर मत ऐड करो, ठीक है। अब इससे नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको नीचे आना है, नीचे आना है। अब बेसिकली ये टूल वेबसाइट है, सो ये कुछ भी आपको यहाँ पर फिल करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, बस आपको क्या करना है, यहाँ पर इमेज लोड के ऊपर क्लिक करना है और ये वेब सर्विस के ऊपर क्लिक करना है, नीचे आना है आपको और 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 हाँ, टाइम जोन आपको सेट कर लेना है। सो टाइम जोन मैं यहाँ से सेट कर लेता हूँ कोलकाता। कोलकाता किधर गया, कोलकाता, कोलकाता ये है मेरे सामने। सेव करूँगा यहाँ से, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, नीचे आऊँगा और meta description, so meta description add करके कुछ भी मतलब नहीं है यहाँ पर, क्योंकि इसके अंदर तो हमने इस टेम्पलेट को इंस्टॉल नहीं किया है, हमने जो इंस्टॉल किया है वो ओल्ड वर्जन में किया है, तो हमें उस स्क्रिप्ट के अंदर जाके मेटा डिस्क्रिप्शन ऐड करना होगा। सो मैं दिखाऊंगा आपको आगे जाके कैसे ऐड करना है। कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग है उन्हें हम कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ पर आएंगे, इसे एनेबल करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर एक साइट मैप हम ऐड कर देंगे। ओके, अब साइट मैप हमें क्रिएट करना है, उसके लिए हम गूगल के ऊपर जाएंगे और यहाँ पर ये वाला डोमेन नेम सर्च करेंगे, ठीक है। ये मेरा खुद का है, सो एंटर करूँगा तो मैं डायरेक्टली मेरे वेबसाइट के ऊपर पहुँच जाऊँगा। अगर आपको इस टाइप का साइट मैप का भी टूल चाहिए तो इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई है, आप मेरे वीडियो को चेक करें, ठीक है। और ये भी मैं ट्रिपल नाइन रुपीज़ में वेबसाइट बना के देता हूँ इस टाइप की। यहाँ पर आपके डोमेन नेम को आपको क्या करना है, एंटर कर देना है। सो मैं यहाँ पर मेरा डोमेन नेम एंटर करता हूँ, जनरेट करता हूँ तो ये कोड जनरेट होगा, इसे आपको कॉपी कर लेना है, सेटिंग के अंदर जाना है, यहाँ पर आपको पेस्ट करना है, सेव कर देना है, ठीक है। इसके बाद में आपको नीचे आना है, इस बटन को आपको एनेबल कर देना है, ये दोनों ऑप्शन आपको छोड़ देने हैं, ठीक है। आपको होम पेज को यहाँ पर अलाउ करना है, नो डीपी कर देना है, ठीक है, सेव करो, बाकी का आपको छोड़ देना है। अब गूगल सर्च कंसोल को आपको ओपन कर लेना है, आपका जो डोमेन नेम है इसे आपको कॉपी कर लेना है सबसे पहले। सो डोमेन नेम को यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर आपको सबसे पहले तो सॉरी प्रॉपर्टी में जाना है आपको, ऐड टू प्रॉपर्टी, और यहाँ पर उसे आपको पेस्ट करना है, ठीक है। पेस्ट करने के बाद में आपको कंटिन्यू करना है, सो ये ऑटो वेरीफाई हो जाएगा। ओके, गो टू प्रॉपर्टी, और जो आपका डोमेन नेम है इसे आपको यहाँ पर डाल के इसे सर्च करना है, ठीक है। अब सर्च होने के बाद में आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग बटन के ऊपर क्लिक करके इसे सबमिट कर देना है। दो से तीन दिन में ये यहाँ पर सबमिट होके इंडेक्स होके लाइव हो जाएगा, ठीक है। एक दिन में नहीं होता सब डोमेन, एक से दो दिन जाता है यहाँ पर। ओके, अब बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती हमारी, यहाँ से मैं करता हूँ कट, ठीक है। आपको गूगल के ऊपर जाना है, यहाँ पर आपको सर्च करना है मेटा टैग एच टी एम एल, ठीक है। उसके बाद में पहली वेबसाइट आएगी, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो डिस्क्रिप्शन का एक आपको कोड मिलेगा, इसे आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है, डिस्क्रिप्शन, ओनली डिस्क्रिप्शन, ठीक है। उसके बाद में आपको आना है थीम के अंदर, एडिट एच टी एम एल के अंदर, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो डिस्क्रिप्शन मैंने ऑलरेडी यहाँ पर मेंशन करके रखा है। अगर आप किसी दूसरे टूल के अंदर हो तो आपको टूल के अंदर डिस्क्रिप्शन ज़रूर मेंशन करना है। बस आपको क्या करना है, आ, इसे पेस्ट करता हूँ मैं।
और यहाँ पर आपको ये जो मैंने लिखा है सेम टू सेम वैसे आप लिख सकते हो, या अपनी जो भी कैटेगरी है उस रिलेटेड यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। मैंने ऑलरेडी दिया है, पर मैं आपको दिखा रहा था डिस्क्रिप्शन कैसे मेंशन करते हैं, ठीक है। सो यहाँ से मैं पीछे आता हूँ। अब बात करेंगे, कभी भी आप टूल वेबसाइट को इंस्टॉल करते हो तो भाई सबसे पहले देख लो वो रिस्पॉन्सिव है या नहीं है। कुछ टूल्स रिस्पॉन्सिव नहीं होते हैं, इस चक्कर में वो रैंकिंग में नहीं आते और एडसेंस अप्रूवल नहीं मिलता उनको, ठीक है। सो गाइस आज की वीडियो यही तक थी। अगर आपको एसईओ करना है, स्ट्रॉन्ग एसईओ करना है, एडसेंस अप्रूवल चाहिए तो आप मुझसे कांटेक्ट करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, ठीक है। गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।